हेलो बच्च नमस्ते कल मैंने आपको एक गुलाब के फूल की वीडियो भीजी थी क्योंकि पूसु चित्रण इंट्रिमेडरी क्लास में और हाई स्कूल में और जुन्य कश्वाश सुभी में आता है तो इसमें आज इस कडी में मैं आज आपको गुडल का फूल में पताने ज जहां से बड़ा केरफ़ली देखेंगे मैं ड्रॉइं किस तरह से कर रहा हूँ तो मैंने एक सरक्ली मैं बना रहा हूं हलका सा कल भी मैंने आपको बताया था कि लाइन को बहुत लाइट करना है ताकि कोई परोसी में बच्चा बैठा है परोसी में बैठा है वो आपको से मैंने डिफिरेंट डिफिरेंट लाइन बना लिए अब इसी को ही हमें एक पत्यों की शेप देनी है पत्या गुढल में 5 होती है एक दो तीन चार पांच तो पत्य हमने बनाई है और इस तरह से इसकी ब्रांच बना लिए मैंने और इसके साथ एक कली, फे एक पत्ती के लिए लाइन खीच दी हमने, एक पत्ती इधर, एक पत्ती इधर, क्योंकि चारप्त पत्ती बननी चाहिए कम से को इसमें, तो तरह एक त्रिंचा पत्य के मैंने लाइन खीच ली पहले बाहर के आउट राइन कर लाएं त्रिस में जो कट्स वगरा बनाने हैं पत्यों के वो बाद में हम लोग कर लेंगे पहले इसके हलका सा रेखांकर हम कर लेते हैं यह हमने के कली बना दी इसके बाद इसका पराग यह बना देते हैं साइट में इस तरह से यह हमारा फूर तेयार है लगवक ते इसके बाद कलर की परंपरा में आपको बताया हूं वही मेरे पहले भी बताया था हम कलर को लाइट से करके चलेंगे फिर डार्क करेंगे तो हमें एक साइट से डार्क कर दिया मैंने एक साइट दो कि यह तो डार्क किया है ऐसे इस पर यह तो डार्क किया है मैंने ते दूसरा तरण इसको क्या है लाइट करना हम करते हैं सेंपानी अब देखे इस तरह से बनता हुआ आ रहा है आपके सामने और इस तरह से हमने एक तरह हलके से करल कर दिया थोड़ा सा इसको ठोड़ा ड्राइ करना चाहिए सोखना चाहिए ताकि दूसरा हम सेट भी इसमें कर सकें क्रिमसन रेड मैंने इसमें किया हुआ है थोड़ा सके बाद पहले वरेडियन रेड था कलर के बारे जानका आपको होने चाहिए और अक्सरा एक्जाम में रंग से संबंदित कुश्यन भी आपको आते हैं यह आपको करने देखे इस तरह से मैंने यह कर दिया है कली का भी साथ साथ कर देते हैं कर दो हमें जो चीजबनानी होती उसको कम से कम जो वास्टिक्स का रूप होता है प्लाकरती की जो रूप होता है जो कि इसको में पेड़ लगे रहते हैं उनको देखना चाहिए और हलके- nessl guards को हरता है करना चाहिए पहले बहुत light येहलो कोई कर रहा हूँ आपके कि येलो को कर रहा है को येलो इसके बैगरणन में हो जाया है कलर्स और सूखने के बाद इसको थोड़ा सा हम इसको सूखने के तक वेट करते हैं खरा सा है और इसके बाद इसके ब्रांचे में हम लोग करने हैं कलर यह देखिए और सेब ग्रीन में ने बताया था सेब ग्रीन में थोड़ा येलो मिला लिया है मैंने परिक्षाव में आपके पास काफी परियाप समय मिलता है और कुछ बात आपको पताने चाहूंगे जो कुछ बच्चे 11 में और 12 में होंगे तो उनके लिए खास बात यह बताने चाहूंगा यह मात तक 30 नमर का आता है और 60 नमर में आता है हमारा आलेखन जो मेरे यूट्यूब चैनल में पड़ा हुआ भी है कुछ बच्चे देख सकते हैं उसे और 10 नमर के आप इसमें थियोरी के कुश्चन साते हैं एक दिन में आपको थियोरी बे यूट्यूब पर डालूँगा ताकि आप लोग उसको अच्छी तरह से तैयर कर सकें मेरा मक्सद यही है कि आप लोगों के अधिखांस नमबर बोड में आए और आप इस आर्ट सेब्डेट को खाली इंटर्मेटर तक सिमित ना रखें आगे तो कोई एजे केरियर भी हम उसको बना सकते हैं कुछ लोगों को जानकारी आवाब कोंगी वेसे वो भटक जाते हैं और जब हमारा समय नकल जाता तो बच्चे बादों में उसे मिल दाटे है कि सार आप क्या करें तो बाद में क्योंकि जो समय निकल जाता है तो उसमें लोग भी ऐसंवर्थ हो जाते हैं गाइट करने में तो पहले अगर लक्ष हमारा हो जाता है तो हम इसको अच्छे तरह से आगे उस लक्ष पर बढ़ सकते हैं इस तरह से इसको पत्ती के जो शेप है वो धीरे धीरे बाद में इसको पूरा करते जाएंगे पहले मैंने बेगरण्ड में हलका रंग कर लिया है और इसके जो शेप है यह आप सूखने के बाद थोड़ा करें तो ज्याद अच्छा लगेगा इसके जैसे पत्ती के कौने बनाने ही है इस तरह से यह देखिया पूरा होता आ रहा है आपको दीर दीर आपको सामने एक किस तरह से मैं लाइनिंग कर रहा हूं दिहान रखें एक एक पत्ती के मैं भी दिखा भी रहा हूं आपको यह लाइंड आउट्ट कर लें फिर किस तरह से मैंने लाइट कलर किया इसके अंद हरा आउटि लान किस तरह से कर दी हमने यह मैं जो कलर्स कर रहूं के वाटर वाटर-वाटर अदुर्टे की थरी यह लो और हला कि आप भी इस तरह से कणफे कर सकते हैं अजिस में हम लो कर सकते हैं जिसम से करना चाहिए और जैसे मैंने बताया से थोड़ा रुक रुक के करना चाहिए कि एक साथ क्या होता है करने में कलर गीले रहते हैं और हमें से ठीक नहीं करते हैं इसको सुंदर बनाने के लिए हम लोग इसका ब्लू थोड़ा सा बेक्ड़ॉंड में कर देंगे इसको लेकि दियान अगना है कि हमारा जो कलर्स करते समय जो मैंन अब्जेक्ट हमारे जो फ्लॉवर से इसको डिस्टब नहों तो बहुत मैं लाइटाइट कलर से इसमें कर रहा तो सारी जो ड्राइंग्स हैं यह सब खराब हो जाएगी और यह हमने लाइट कलर करके तो इसके बैग्राउंड बाइट है इसको थोड़ा समय ने कम किया है ताकि यह चित्चे और खुफस्ट लगए और आपको बार बार एकी बात बचा जाती है एक बार के प्रेक्टिस म जाड़ मत होत सुजान यह जो कभी ने कहा है इसलिए तो कहा है कि एक बार के प्रियास में सपल होने से हम लोग कभी ऐसा नहीं है कि हम लोग सफल ना होंगे वेविश्चे में तो आप इसको लगातार नेतर बियास करें यूटूब में बहुत सारी चीज़ पढ़ी है मेरे तो उसको हम कैसे कैसे पुरा करना है वो सारी चीज़ दे कर अपना काम अवस्य दिरूब पुरा करें कि इस तरह से कोई डार्क आउट लाइन में कर रहा हूं साथ साथ इससे क्या कि लाइट लोड डार करके से पेंटिंगों मज़ा जाता है पहले मैंने बारवाई बताते रहता हूं नियम भी होता है बाटकलर्स के क्या हम लाइट करेंगे पहले हम लाइट कलर करते हैं फिर डा पाद में करते हैं पहले तो मैंने लाइट कलर किया था आपके सामने और बाद में डार कलर तो इस तरह से आपके सामने ही पुरा कर दिया है ब dissip इसको on YouTube में हो क्लास में आपके आता यह रहता हूं और कोशित रहती है मे Tä् Rise चाहने कि लिए क्लास में क्लास में आपको पती है कि धुप्र सारी बच्च के भी रहते हैं तो आपको sound वीव में दिक्कत आ सकती है वैसे डिक्कत आ सकती है लेकिन यूदूब में आपको क्या है कि बार-बार देखने में आपको बार बार देखने में आजाएगी कोछ नजी सुन में रहे हैं तो मेरे comment box में जाए समझ ले वह आपको सुन में आ जाएगा फिर अब मैं थोड़ा तो इसे आउट लाइन से थोड़ा सा चीज किसको कर रहा हूँ तो आपको कैसा लगा आप बताईए मुझे comment करके जरू बताएं comment करने सब बच्चों के लिंक पर रहते हैं कि हम लोग कौन को बच्चे मेरे वीडियो को देख भी रहे हैं तो आप अच्छा लगएगा सब लोग मुझे बताएंगे देखेंगे और अच्छा लगएपने जो दोस्त नहीं देख पा रहे हैं इंडिविज्यली उनको आप यूट्यूब पे इसको शेयर भी कर सकते हैं शेयर में बच्चों को दूसरा फायदा हो जाएगा यह देखेंगे आज मैंने काम बता रहा हूं और नाजदिक से थोड़ देखेंगे इसको तो एक इची डिटेल आ जाएगे आपको बताएंगे इसको थोड़ा से कैसे कर रहा है हम लोग तक है। झाया है तक है। झाया है